हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग दोस्तों जर्मन कोग रोज से अगर आप लोग परेशान हैं जो छोटे वाले कोग रोज होते हैं जो मोशली किचन के अंदर या बाथरूम के अंदर आपको मिल जाते हैं और अगर आप हीट और बैगोन जैसे इस प्रे करके आप परेशान आ चुके हैं तो इसका सबसे अच्छा है यह फिपरोनिल जैल इसको एक बार आप अपने घर के अंदर लगा दें और लगाने के बाद साथ आट डिन के अंदर यह कोग रोच को जड़ से खतम कर देता है और फिर आपको एक से डेड़ साल भी कोई भी कोग रोच आपको अपन आने के बाद एक डेड़ साल भी आपको अपने घर के अंदर एक भी कोग रोच नजन नहीं आएगा अगर यह जैल आप मंगाना चाहते हैं तो आप हमारे दीवे नंबर पर पोल करके इसको मंगा सकते हैं हम आपको घर बेठे कोरियर कर देंगे और चार से फास दिन के चलता हूं वहाँ पर हम पहली जैल को लगाएंगे और लगाने के बाद साथ आठ दिन के बाद दुवारा उस साइट पर जाएंगे और इसका रिजल्ट में आपको दिखाऊंगा और साथ में कस्टमर का क्या फीड़ बैक है वो भी मैं आपको सुनाऊंगा ठीक गाइस चल सबसे पहले इंफेस्टेशन चेक करते हैं कि कितनी प्रोबला में इस किचन के अंदर यह देखिए आप ऐसी जगाओ पर कोगरोज भुच जाते हैं यह देखिए यह बेटे हुए आपर रात के टाइम में बाहर निकलते हैं यह जर्वन कोगरोज है इसके लिए जैल सबसे बैटरी ना यह देखिए यहां पर खिंजिस के अंदर घुचा हुआ है तो ऐसे जगाओ पर जागे घुच जाते हैं जहां भी क्रैक्स मिलता है इनको या कोई भी गैप होता है चली शुरू करते हैं लगाना हम इस जैल को पूरी किचन में लगाने वाले हैं और इस जैल के 3-4 mm के छोड़े-छोड़े डोट्स लगाने होते हैं देखे इस तरीके से यह प्रोपर आपको दिखाई दे रहा होगा तो छोड़े-छोड़े डोट्स लगने के बाद में इसको जो है कोगरोज खाना शुरू कर देते हैं और फिर धिरी-धिरी करके 7-8 दिन के अंदर सार दें यह जल अपने आप काम करेगा और कोग रोचों को जड़ से खतम कर देगा यह देखिया तो इस तरह से हमें पूरे किचन के अंदर लगाना है हर कैबनेट के अंदर और जहां-जहां भी क्रैक्स हैं या कबजे लगे हुए हैं या कहीं भी गैप है उन जगाओं पर इस वापस आपको घर के अंदर समान किचन में लगाना है तो इसमें आपका पूरा दिन खराब हो जाता है जब कि यह जैल लगाने में आपका मैक्सिमम अगर आपका 6-6 का किचन है तो आपको 40-45 मिर्ट लगेंगे और थोड़ा बड़ा किचन है तो एक घंटा लग जाएगा अगर आप अराम से काम करते हैं तो बिल्कुल हैसल फ्री वर्क है यह और इसकी खास बात हो रहे है कि आप इसको लगाएंगे तो ना तो कोई आपको इसमेलाईगी घर के अंदर और ना ही बच्चों को नुकसान देगा और ना ही आपका कोई सामान जो किचन में रखा है व बचा रह गया तो 15-20 दिन में उतनी कोग रोच दुबारा कर देता है तो आपके लिए सबसे अच्छा है जेल ट्रीटमेंट जेल अपलाई करते टाइम बस आपको एक बात का ध्यान रखना है जेल लगाने से 7-8 दिन पहले तक किसी और केमिकल का इस्प्रे बिल्कुल मत कर वहाँ पर भी इस तरह से पीछे के तरफ और नीचे के तरफ आपको जेल जरूर अपलाई करना चाहिए क्योंकि यह छुपे होते हैं गैप को गैंदर ऐसी किजन कैबिनेट्स के नीचे की तरफ जो कोने होते हैं और जो टॉप का कोने होते हैं और खिड़के दरवाजों के साथ-साथ भी हमें जेल जरूर लगाना चाहिए तो गाईज कोगरोज जेल तो हमने यहां लगा दिया है अब इसका रिजल्ट मैं आपको दिखाऊंगा साथ दिन के बाद साथ दिन के बाद यहां आएंगे अगर यह जेल आपको चाहिए तो आप हमारे दिवे नंबर पे कॉल करके इस जेल को मंगा सकते हैं मिनिममम दो जेल का आपको ओडर देना होगा दो से नीचा में एकसेप्ट नहीं करते क्यूंकि हमें यह कोरियर भी करना होता है आप लोगों कि हैलो गाइज कोग रोज का जेल लगाए हुए उस घर के अंदर आज सेवें डेज हो गए हैं चले चलते हैं और आपको वहाँ पर दिखाते हैं क्या रिजल्ट है हमारे जैल का और साथी कस्टमर का फीड़बैक भी लेते हैं कि कैसा फीड़बैक है तो यह हमारे सर जिनकर अन्दर कोगोष टरीटमेंट किया था किचन के अंदर श्रमने स्वाफ इन पहले कोगोष तेको डिया था तो आपको किचन के अंदर कैसा जठ मिला की चंधे जू है चांब नहीं दिखा नेसी दिन Мें आपको लगाए और चपर लगाद मिलना चुर तो दोस्तों यह इतना अच्छा पैस्टिसाइड है कर एक बार कहीं लगा दें घर के अंदर और आप साब सफाई का ध्यान रखें तो दोस्तों कम से कम एक से लेके डेड़ साल तक एक भी कोकरूच आपके घर के अंदर नजर नहीं आएगा इतना जबर्दस पैस्टिसाइड है अगर यह वीडियो आपको अच्छे लगी यूस्पूर लगी यह तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अगर आपको यह जयल मंगाना है तो हम कोरेर थूर आपको ओल ओवर इंडिया में आप हमसे म करें सब्सक्राइब करें से ऊंगरो जगे में जड़ा है यह वीडियोब्सबड़ा आपको यह वीर को बढम भे से अंगरो आपको एंगर आपको यह हिलो आपको यह जबंदाल